जय जगन्नाथ फ्रेंड्स, आज बनाते हैं एक बटर स्कॉच केक। इस केक को मैंने 180 ग्राम प्रीमिक्स लिया, उसमें 15 ग्राम ऑयल डाला और रिक्वायरमेंट के अनुसार पानी डाल के मैंने बैटर बना लिया। फिर स्पंज को मैंने बेक कर लिया। अब बेक होने के बाद इसको मैंने ठंडा कर लिया और इस तरह से थ्री लेयर्स में मैंने इसकी कटिंग कर ली। फिर मैंने क्रीम को बीट करके उसमें बटर स्कॉच एसेंस डाल दिया। अब एक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा क्रीम डाल के फिर एक लेयर को मैं रख दूंगी। अब इसको एसेंस सिरप से इसको सोक कर लूँगी। ये जो सोकिंग सिरप है इसको मैंने पानी के अंदर थोड़ा सा कैरेमल डाल दिया और फिर थोड़ा सा बटर स्कॉच एसेंस डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसके ऊपर थोड़ा सा क्रीम डाल के स्पैचुला से अच्छे से स्प्रेड कर देती हूँ। ये customer को भी एकदम कम क्रीम चाहिए था, इसलिए मैं बहुत कम क्रीम लगा रही हूँ। आप देखिए स्पंज भी दिख रहा है थोड़ा थोड़ा। अब इसके ऊपर बटर स्कॉच का क्रश डाल देती हूँ। अब इसको स्प्रेड करने के बाद इसके ऊपर अभी डाल रही हूँ ये कैरमलाइज्ड नट्स। अब इसके ऊपर कैरेमल को इस तरह से मैं ड्रिजिल कर दूँगी। अब ये साइड में दूसरा लेयर डालने के बाद इस साइड में जो छोटे-छोटे स्ट्रिप होते हैं उसको इस तरह से असेंबल कर दूंगी। फिर से इसको सोक कर लूँगी। अब इसके ऊपर फिर से क्रीम लगाऊंगी। क्रीम को स्प्रेड करने के बाद वही सेम प्रोसेस को मैं फिर से रिपीट करूंगी। इसके ऊपर डालूंगी बटर स्कॉच का क्रश, फिर डालूंगी कैरमलाइज्ड नट्स और फिर डाल दूंगी कैरमल को ड्रिजिल कर दूंगी। ये केक टेस्ट में बहुत अच्छा रहता है। कैरमल का जो taste butterscotch essence, butterscotch का क्रश और कैरमलाइज्ड नट्स के साथ आता है, बहुत टेस्टी लगता है। अब इस तीसरे लेयर को रख के सोक कर दूंगी और पूरे आउटर को क्रीम से कवर कर लूँगी। ये जो मैम थी ये बार-बार मुझे बोली थी कि मुझे कम क्रीम वाला चाहिए केक, इसलिए मैंने इसके ऊपर ज़्यादा डिज़ाइन नहीं बनाया था। लेकिन मैंने क्या किया था, चार पांच मैंने ग्लॉसी प्रिंट में प्रिंट निकाला था। एक तो डीपी में उनका फ़ोटो था, मुझे पहले पता नहीं था ये उनका है कि किसी का है, लेकिन मैं रिस्क लेके उसको प्रिंट करवा ली थी। और दूसरा प्रिंट का जो था उसमें लिखा था कि बेस्ट मॉम, और, और एक जो प्रिंट निकलवाई थी उसमें लिखा था हैप्पी बर्थडे दादी, और जो और एक करवाई थी उसमें लिखी थी कि ब्यूटी क्वीन। जो ब्यूटी क्वीन वाला टैग था उसको मैंने उनका जो फ़ोटो था फ़ोटो के नीचे उसको कट करके एकदम फिक्स कर दिया था और उसको टूथपिक के साथ मैंने असेंबल कर लिया था। और सारे जो ग्लॉसी प्रिंट के थे उनको उस केक के ऊपर मैंने लगा दिया था। तो बच्चों के तरफ से हैप्पी बर्थडे दादी था, बेटे की तरफ से बेस्ट मॉम था और उनके फ्रेंड्स की तरफ से ब्यूटी क्वीन था। फिर लास्ट में मैंने एक चॉकलेट स्ट्रिप में उनका नाम लिख के केक के ऊपर रख दिया था।
और बीच बीच में थोड़े से गोल्डन बॉल भी डाल दिए थे। फिर जब उनकी बेटी केक लेने आई थी तो फिर वो जब देखी कि उनकी मॉम का एक फ़ोटो उसमें बनवा के लगाया हुआ है तो फिर वो बहुत खुश हो गई कि आपने फ़ोटो कहाँ से लिया। मैंने बोला डीपी में ये फ़ोटो था, मैंने उसी को प्रिंट निकलवा लिया था। फिर वो केक लेके चली गई थी और फिर उनको मैंने बोला था आप सारे ग्लॉसी प्रिंट को लगाने के बाद मुझे एक फ़ोटो सेंड कर दीजिएगा। फिर वो लगाने के बाद मुझे फ़ोटो सेंड की थी। एक केक जो उनके बेटे के लिए मैंने बनाया था उसमें थोड़ा सा मतलब स्क्रैच हो गया था और दूसरा वाला ठीक था। उसी दिन उनकी मम्मी और बेटे दोनों का जन्मदिन था और दोनों का एक साथ ही उनको सेलिब्रेट करना था। उनके बेटे के लिए जो केक था वो मैम ने मुझे खुद ऑर्डर दिया था, लेकिन उन्हीं के लिए जो था केक उनकी बेटी ने उनके लिए सरप्राइजली ऑर्डर किया था। वो ये इसके बारे में उनको पता नहीं था और मैंने उसके ऊपर जो हैप्पी बर्थडे दादी, ब्यूटी क्वीन और बेस्ट मॉम ये सब लिखवाया था, ये देख के उनको बहुत अच्छा लगा था। क्योंकि तीन दिन बाद उनका कॉल आया था, वो बोले कि मैं थोड़ा बिज़ी हो गई थी घर के काम में, कॉल नहीं कर पाई थी, लेकिन आपने केक जो बनाया था बहुत ही बढ़िया बनाया था, टेस्ट तो गजब ही था और केक भी बहुत बढ़िया था, एकदम मस्त था। अगर आप भी सूरत सिटी में रहते हो और मेरे किचन से केक के साथ साथ फूड ऑर्डर करना चाहते हो, स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कॉल करके डिटेल्स पता कर लें। इसके अलावा उड़ीसा के भुवनेश्वर में मैं 40 क्लासेस प्रोवाइड करती हूँ, जिनको ज्वाइन करना है कॉल करके डिटेल्स पता कर लें। मिलते हैं और एक वीडियो में।